इस कहानी में एक लड़के को अपने मॉम की फ्रेंड से प्यार हो जाता है, फिर वो दोनों कैसे टपाटप करते हैं और उसकी मॉम को जब ये सब पता चलता है तो क्या क्या होता है वो आद की एक्स्पिलें वीडियो में हम जानेंगे, मुवी की स्टार्टिंग में हमें पॉस ले लिया है और अभी भी वो पास्ट को भुला नहीं पाई है फिर रफी अपने फ्रेंड के साथ मूवी देखने के लिए जाती है बहाँ पर रफी और डेविट के कुछ कॉमन फ्रेंड्स की बज़े से दोनों की आपस में मुलाकात होती है डेविट की पहले से एक गल जाती है और दोनों एक होटल में मिलते हैं डेविट बताता है कि वो अपनी गल्पेंड के साथ बिलकुल भी सीरियस नहीं है और रफी बताती है कि उसका अभी अभी डैवास हुआ है और वो डेविट से उम्र में 17 साल बड़ी है यानि की डेविट की मॉम की उम्र की है ले पर तुम्हें अच्छा लग रहा है तो बात आगे बढ़ानी चाहिए क्योंकि एच तो बस एक नमबर है अब सीन कट होता है और हमें डेविट को दिखाया जाता है जो अपनी फैमली से मिलने आया है यहां हमें पता चलता है कि लीजा ही डेविट की मॉम है पर लीसा को अपनी और डेविट के बारे में कुछ सब कुछ बिस्तार से बताने लगती है उसकी बातों से लीजा समझ जाती है कि रफी जिसे डेट कर रही है वो कोई और नहीं उसका ही बेटा डेविट है रफी अभी अभी टेंशन में है दूसरी तरफ यहां डेविट रफी को अपनी पेंटिक्स दिखाने लाया है फिर वो दोनों साथ में डिनर करते हैं फिर अगले दिन रफी लीजा से कहती है कि वो काफी एकसाइटेड है और से मज़ा आ रहा है अब वो डेविट के साथ रिलेशन बनाने के लिए काफी सीरियस है रफी कहती है कि वो डेविट के साथ अपने घर के हर कुने में टपाट अप करना चाती है फिर वो कहती है कि उसने अपने घर के कुछ हिस्सों में टपाट अप कर लिया है लेकिन अभी भी कुछ हिस्से बाकी है ये सब बाते लीजा के गले स काफी सुन्दर और बड़े हैं कुछ दिनों बाद डेविड लीजा से कहता है कि वो अपने दोस्तों के साथ एक ट्रिप पर जा रहा है लेकिन रफी लीजा को बताती है कि वो अपने बॉइफ्रेंट के साथ बैकेशन पर जा रही है उसके बाद डेविड और रफी कहीं दू गुस्सा होती है और कहती है कि घर के सारे का मुझे अकेले ही करने पड़ते हैं डेविड तो घर की सफाई भी नहीं करता ये सब कब तक चलता रहेगा अब धीरे धीरे उनमें बहां से चला जाता है शाम को वो रफी से मिलकर माफी मांगता है पर रफी कहती है कि हम दोनों क रिलेशन से ब्रेक लेना चाहिए डेविट भी उसकी बात मान जाता है फिर रात को डेविट अपने दोस्त के साथ एक पार्टी में जाता है जहां ड्रिंक पीकर नशे में वो एक लड़की के साथ फिजीकल होकर टपाड़ अप करता है और अगले दिन उसे पता चलता है कि व अच्छी की जरूरत है तुम उसके पास जाना चाहिए अब वो सीधा रफी के पास जाता है और अपनी गलती के लिए माफी मांगता है रफी उसे माफ तो कर देती है लेकिन उसे यहां पर समझ आ जाता है कि डेविट उससे काफी जादा प्यार करने लगा है और वो उसके लिए कुछ भी सेक्रिफाइस करने को तयार है लेकिन इस उमर में बच्चा होना डेविट की रिस्पॉंसिविल्टी बढ़ा देगा और वो अपने करियर पर फोकस नहीं कर पाएगा जिस बज़े से उसका करियर और लाइफ बरबाद हो जाएगा रफी डेविट को समझात और यहां पर दोनों ब्रेक अप कर लेते हैं फिर हमें एक साल बात का सीन दिखाया जाता है डेविट अपने दोस्त के साथ है यह बही जगह है जहां रफी और डेविट ने पहली बार टपाटप किया था डेविट यहां पर रफी को देखता है वो दरबाजे के पास जाता शीशी को पूँच कर रफी को देखता है रफी भी उसे देखती है और स्माइल करती है इसके बाद डेविट को समझ आया कि दोनों का अलग रहना ही बहतर है वो यहां से चला जाता है और इसी के साथ मोवी एंड हो जाती है अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में